Alright, check it out guys, स्वागत है आपका Stone Techx में। दोस्तों Oppo जल्दी इंडियन मार्केट में अपना काफी तगड़े स्पेक्स वाला 5G smartphone launch करने वाला है, जिसका नाम है Oppo f27 pro plus। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Oppo f27 pro plus की कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.7 इंचेस के पंच होल के साथ एक एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 394 ppi होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में पांडा ग्लास के स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की, तो यह मोबाइल आपको 182 ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि इन हैंड फील में काफी लाइट वेट होगा और इस मोबाइल का रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों Oppo की तरफ से बस आपको इस मोबाइल में एवरेज डिस्प्ले सेगमेंट देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल का बिल्ड क्वालिटी की, तो आपको इस मोबाइल में फ्रंट ग्लास और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। तो लुक और डिजाइन इस मोबाइल का काफी अच्छा होगा और इस मोबाइल का इन हैंड फील भी आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के प्लेटफॉर्म के बारे में। इस मोबाइल में Android 14 operating system आपको देखने को मिलेगा, जो कि कलर OS 14 पे बेस्ड होगा। चिपसेट की बात करें तो आपको इस मोबाइल में MediaTek Dimensity 7050 processor देखने को मिलेगा, तो आपको इस मोबाइल में काफी अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल के परफॉर्मेंस की, तो आप इस मोबाइल से मीडियम टू हाई सेटिंग में काफी अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे, लेकिन आपको गेमिंग के वक्त थोड़ा सा हीटिंग इशू भी देखने को मिलेगा और इस मोबाइल के डे टू डे परफॉर्मेंस तो एकदम बटरी स्मूथ होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के ग्राफिक्स की, तो आपको इस मोबाइल में Mali G68 MC4 GPU देखने को मिलेगा, तो गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको इस मोबाइल में काफी अच्छे देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस मोबाइल में एक डिसेंट प्लेटफॉर्म होगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें आपको 64 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में HDR का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से 4K और 1080p में काफी अच्छी क्वालिटी के फोटोज और वीडियो शूट कर पाएंगे। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में 8 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस मोबाइल में काफी अच्छा कैमरा सेगमेंट होगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल का कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में कार्ड स्लॉट नहीं होगा। इंटरनल मेमोरी बस आपको 256 GB ही देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो ये मोबाइल बस आपको 8 GB में ही देखने को मिलेगा और इस मोबाइल का स्टोरेज टाइप UFS 3.1 होगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में आपको मोनो स्पीकर देखने को मिलेगा और 3.5 mm जैक का फीचर आपको इस मोबाइल में देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस मोबाइल में प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर और जायरोस्कोप जैसे A to Z सारे कॉमन सेंसर भी देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं इस मोबाइल का बैटरी की, जिसमें आपको 5000 mAh की LFP battery देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो आपको इस मोबाइल में 67 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी देखने को मिलेगा, जिससे कि आप इस मोबाइल को 50% सिर्फ 20 मिनट में चार्ज कर पाएंगे, जो कि इस मोबाइल का काफी अच्छा फीचर होगा। तो इस मोबाइल का बैटरी बैकअप आपको काफी तगड़ा देखने को मिलेगा।
अगर बात करें इस मोबाइल का कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस मोबाइल में 2.0 टाइप C USB port आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर भी इस मोबाइल में होगा, लेकिन आपको इस मोबाइल में NFC का फीचर देखने को नहीं मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल का सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल का कलर की, तो ये मोबाइल आपको ब्लू और रेड कलर्स में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस 30,990 होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के रिलीज डेट की, तो ये मोबाइल 29 जुलाई को इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों ओप्पो की तरफ से आपको इस मोबाइल में बस एवरेज ही फीचर देखने को मिलेंगे। मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका 30,000 का बजट है तो आपको ये मोबाइल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसी प्राइस रेंज में आपको Xiaomi और Realme में काफ़ी अच्छे फीचर वाले मोबाइल देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस मोबाइल के रेटिंग की। तो इस मोबाइल के सारे फीचरों को देखते हुए इस मोबाइल की स्टोन रेटिंग होगी 5 आउट ऑफ 10। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।